नमस्कार किसान भाइयों, आज के वीडियो के माध्यम से हम आपको बतलाने वाले हैं छप्पन कद्दू की उन्नत सफल खेती के बारे में। किसान भाइयों देखिए, छप्पन कद्दू को हमारे देश के अंदर अलग अलग नामों से जाना जाता है। कुछ जगह पर इसको चप्पल डंडा भी कहा जाता है, कुछ जगह पर इसको छप्पन कद्दू भी कहा जाता है और कुछ जगह पर इसको कद्दू भी कहा जाता है। देखिए, छप्पन कद्दू की खेती एक ऐसी खेती है, अगर आप सही समय पर सही तरीके से इसकी खेती करते हैं तो मात्र पैंतीस से चालीस दिन के अंदर आप इससे अच्छे खासे पैसे यहाँ पर कमा सकते हैं। क्योंकि सबसे बड़ा इसके अंदर फ़ायदा ये होता है कि इसके अंदर ज़्यादा कुछ लागत खर्च करनी नहीं पड़ती। दूसरी चीज़ ये है कि इसके अंदर आपको प्रोडक्शन बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। अगर इसकी खेती आप सही समय पर सही तरीके से करते हैं तो आपको इतना अच्छा प्रोडक्शन देखने को मिलता है कि अगर आपको छप्पन कद्दू का रेट यहाँ पर बीस से पच्चीस रुपये किलो का मिल जाता है तो आप एक एकड़ से ढाई से तीन लाख रुपए की इनकम आराम के साथ में प्राप्त कर सकते हैं। और देखिए, मैं कोई हवा हवाई बात नहीं कर रहा हूँ, आप खुद लगा के देख सकते हैं, एक बार लगा के देख सकते हैं। तो आप मान के चलिए, अगर आपको बीस रुपये का रेट मिल जाता है तो आप यहाँ पर एक एकड़ छप्पन कद्दू से ढाई से तीन लाख रुपए की इनकम आराम के साथ में प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर प्रोडक्शन ही इतना ज़बरदस्त होता है कि आप इनकम का अंदाज़ा भी यहाँ पर नहीं लगा सकते। चलिए बात करते हैं छप्पन कद्दू की उन्नत सफल खेती के बारे में। तो नमस्कार किसान साथियों, मैं राजकुमार सैनी स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel D R agriculture Saini में। किसान भाई, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इस तरीके की और वीडियो में आपके पास पहुँच सकें। तो सबसे पहले किसान भाई, यहाँ पर हम जानते हैं उन्नत समय के बारे में। देखिए, किसी भी चीज़ की खेती करने से पहले हमें ये ज़रूरत पड़ती है कि भैया उसका उन्नत यानी सही समय कौन सा होता है। किसी भी चीज़ की खेती अगर हम सही समय पर करते हैं तो हमें उसकी उत्पादन क्षमता भी अच्छी मिलती है, साथ में जो उसके रेट होते हैं वो भी यहाँ पर अच्छे मिलते हैं। और कहीं ना कहीं हम थोड़ा समय समय जो है यहाँ पर अगैती या पिछाती करें तो रेट में भी डिफरेंस हो जाता है, साथ में जो हमारी फसल होती है वो भी यहाँ पर कहीं ना कहीं ख़राब हो जाती है। तो देखिए, चप्पल इंडा की खेती करने के लिए सबसे बेस्ट और सबसे बढ़िया समय जो होता है वो होता है यहाँ पर एक सितंबर से लेकर तीस सितंबर तक, यानी आप एक सितंबर से लेकर तीस सितंबर तक इसकी खेती कर सकते हैं। तो ये जो समय होता है बहुत ही बढ़िया होता है, क्योंकि छप्पन कद्दू या छप्पन अंडा की जो खेती होती है उसको क्या चाहिए कि थोड़ा सर्दी वाला मौसम चाहिए। तो जैसे कि आप जानते हैं सितंबर के बाद में धीरे धीरे टेम्परेचर डाउन होने लगता है, रातों को ठंड पड़ने लगती है, इस वजह से हल्के हल्के कहीं ना कहीं सर्दी यहाँ पर आने लगती है। और जैसे जैसे हमारी फसल अक्टूबर के महीने में तैयार होती है हार्वेस्टिंग के लिए, तो उस समय ठीक ठाक यहाँ पर ठंड भी होने लगती है। तो इस वजह से हमारी जो फसल होती है काफ़ी बढ़िया होती है और काफ़ी अच्छी भी होती है। तो इसलिए सबसे बढ़िया सही समय जो होता है वो होता है भैया हमारा यहाँ पर सितंबर का महीना, यानी एक सितंबर से लेके आप तीस सितंबर के बीच में किसी भी समय इसकी खेती कर सकते हैं। तो ये समय होता है बहुत ही बढ़िया होता है। तो देखिए, इसके लिए कोई ज़्यादा खाद की आपको आवश्यकता नहीं पड़ने वाली है और ना ही कुछ अलग से ज़्यादा लागत देने देने की आवश्यकता आपको पड़ने वाली है। आप जिस तरीके की किसी भी चीज़ की खेती करते हैं सिंपली उस तरीके से इसकी खेती कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है। चलिए मैं बताता हूँ फिर भी आपको इसकी खेती कैसे करनी है। तो सबसे पहले देखिए, आपको प्रॉपर ज़मीन तैयार करानी है। ज़मीन तैयार कराने के बाद आपके पास देसी सड़ी गली गोबरी खाद में डाल दें, क्योंकि बहुत अच्छा रहता है देसी खाद। तो किसी भी फसल में आप डाल दें तो आपको उसका अलग ही मज़ा देखने को मिलेगा। लेकिन आप अगर आपके पास देसी खाद अवेलेबल नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप सिंपल ऐसे भी कर सकते हैं, अगर है तो डाल दें।
तो सबसे पहले अगर देसी खाद गोबर सड़ी गली है वो डाल दें, नहीं है तो आप पहले जुताई कराएँ ज़मीन की बड़े तरीके से। ज़मीन तैयार कराने के बाद आपको क्या करना है, डीएपी ले लेना है। डीएपी के साथ में आपको यहाँ पर किलोरा ले लेना है। देख, किलोरा का यूज़ मैं हर वीडियो में इसलिए बताता हूँ कि जब हमारे किसी बीज का अंकुरण होता है तो ज़मीन के अंदर जो हानिकारक कीट होते हैं वो उसको खाने लगते हैं। जब वो उसको खाने लगते हैं तो उस स्टेज में हमारी फसल यहाँ पर ख़राब हो जाती है, क्योंकि हम उसको फिर चाह कर भी ख़त्म नहीं कर सकते। इसलिए अगर आप बुआई के समय ही यहाँ पर किलोरा डाल देते हैं डीएपी के साथ में, तो डीएपी आपका जैसे प्लांट का अंकुरण होगा पौधे का तो वो ताकत देगा, साथ में आपने क्लोरो डाली हुई है वो किसी भी तरीके के हानिकारक कीटों को ख़त्म कर देगी और आपका प्लांट यानी जो पौधा जमका आएगा, अंकुरण होगा बीज का, वो यहाँ पर सुरक्षित रहेगा। तो इसलिए मैं हमेशा ऐसे करता हूँ भैया आप किसी भी समय किसी भी चीज़ की बुआई करें तो आप किलोरा का यूज़ ज़रूर करें, इससे आपको फ़ायदा ही होगा, नुकसान किसी भी तरीके का नहीं होगा। तो किलोरा चाहें तो आप पचपन परसेंट में डाल सकते हैं, चाहें तो आप बीस परसेंट में भी यहाँ पर डाल सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद में ज़मीन तैयार कराने के बाद जैसे कि मैंने आपको बताया किलो डी पे डाल देना है। डी डालने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर ज़मीन तैयार करानी है। ज़मीन तैयार करने के बाद आपको क्या करना है, इसका जो बीज होता है उसकी यहाँ पर मेड़ों के ऊपर आपको बिजाई कर देनी है। तो यहाँ पर आप इंडस सीड ले सकते हैं, काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी पॉपुलर है, तो उसको लेकर आप यहाँ पर बिजाई कर सकते हैं, तो काफ़ी अच्छा रहेगा। बिजाई करने के बाद आपको क्या करना है, देखिए प्रॉपर पेंटामेथिन का स्प्रे कर देना ताकि आपको खरपतवार की समस्या का सामना ना करना पड़े। इसलिए आपको बिजाई करने के तुरंत बाद यहाँ पर खरपतवार नाशी जो पेंटामेथिन आती है वो आपको यहाँ पर स्प्रे कर देना है। स्प्रे करने के बाद सिंचाई का ध्यान रखें। बहुत सारे किसान क्या करते हैं, तुरंत पेंटामेथिन का स्प्रे किया और तुरंत यहाँ पर सिंचाई कर दी। तो आपको सिंचाई करनी है चौबीस घंटा के बाद ही करनी है। अगर चौबीस घंटा से पहले आप सिंचाई कर देते हैं तो आपकी जो फसल है उसमें खरपतवार जम जाएगा और आपकी दवाई से किसी तरह का कोई फ़ायदा यहाँ पर नहीं होगा। तो इसलिए आप हमेशा कोशिश करें कि स्प्रे जो करें वो चौबीस घंटे के बाद करें, इससे आपको खरपतवार की जो दवाई है वो प्रॉपर काम कर सके और आगे चले के आपको किसी भी तरह की कोई समस्या का सामना ना करना पड़े। और जैसे ही आप आपकी जो फसल है जो आपने बीज बोया है उसका जैसे ही अंकुरण होने लगे तो उस समय आप प्रॉपर एक प्रॉपर आप एक फंगिसाइड का स्प्रे कर दें, क्योंकि बहुत सारे खेती के अंदर आपने देखा होगा कि भैया उमसने की समस्या आ जाती है या फिर जड़ गलन की समस्या आती है, तो उस स्थिति में आप जमते यानी अंकुरण के समय किसी भी दवाई का स्प्रे कर देते हैं तो आपकी खेती में बिल्ड की समस्या, किसी भी चीज़ की समस्या वो नहीं आएगी, आपको कोई पौधा नहीं सूखेगा। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखें किसी भी फसल में जैसे ही अंकुरण होने लगे उस समय फंगिसाइड का स्प्रे कर दीजिए, तो आपको काफ़ी अच्छे यहाँ पर रिजल्ट मिलेंगे। तो फंगिसाइड में आप चाहें तो साफ का स्प्रे कर दें, चाहें तो रेडोमिल गोल्ड का स्प्रे कर दें, चाहें तो मैटको का स्प्रे कर दें, चाहें तो रोगो का स्प्रे कर दें, किसी भी एक प्रॉपर फंगिसाइड का स्प्रे कर दें, जिससे कि आपकी समस्या में आगे चले खेती में समस्या आए वो यहाँ पर नहीं आ सके। तो किसान भाई जैसे कि मैंने आपको बताया था कि छप्पन कद्दू की खेती एक ऐसी खेती है, अगर सही समय पर सही तरीके से मैंने आपको बताया किस तरीके से आप करते हैं तो बहुत ही अच्छे पैसे इससे कमा सकते हैं। और दूसरी बात देखिए, इसके अंदर कोई रिस्क फैक्टर काम नहीं करता। अगर थोड़ी बीमारी की बात करूँ, थोड़ा फंगस आता है तो उसे आप इजीली कंट्रोल कर सकते हैं। बाकी इसके अलावा इसमें माइट, थ्रिप्स, वायरस, चूसा कीट, इस तरीके की कोई समस्या नहीं आती है, तो आप इसकी खेती बड़े आराम से कर सकते हैं और काफ़ी अच्छा मुनाफा भी यहाँ पर कमा सकते हैं। तो किसान भाई वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।